नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल यानी कि Nandini एंड आस्था के चैनल में। तो सुबह का टाइम था, होली का नेक्स्ट डे जो होता है ना हाँ वही था हमारे यहाँ नौ तारीख को होली थी तो दस तारीख का ये वीडियो है। और सुबह सुबह मैंने बर्तन धोए हैं, रात में कुछ बर्तन नहीं धोए थे तो वो मैंने सुबह सुबह धोए हैं और होली का पूरा रंग बिखरा पड़ा है आँगन में। तो लिपाई पूरी हो गई थी ख़राब, मैंने लेकिन छोड़ दिया, <laughs> मैंने कहा अभी नहीं लीपना, चल जाएगा अभी। और यहाँ पे आ गई हूँ किचन में तो किचन में स्लेब पे मुझसे ना सब्ज़ी की कढ़ाई गिर गई थी। जब मैं सब्ज़ी चला रही थी और कढ़ाई पूरी पलट गई थी एक तरफ़ को भारी होने के कारण तो इसलिए ना यहाँ पे सब्ज़ी वगैरह गिर गई थी तो मैंने पोंछ दिया था सब्ज़ी और यहाँ पे ऐसे जो चूना वाला नीला कलर है ना, उसी से मैं यहाँ पे पोत दे रही हूँ ताकि वो पीला पीला जो रंग उभर के आ रहा था, दिख रहा था सब्ज़ी का, वो ना दिखे और थोड़ा सा साफ़ भी हो जाएगा और ऐसे साफ़ सफ़ाई करते रहने से जो मच्छर वगैरह यहाँ पे हो जाएँगे वो भी ख़त्म हो जाएँगे। तो इसलिए भी मैंने यहाँ पे ऐसे लिपाई सा कर दिया। मतलब वही है जो चूना मैंने घोल के रख रखा है, वही मैंने कलरिंग कर दिया ताकि नीला कलर उभर के आ जाए और जो सब्ज़ी वगैरह गिर जाती है उसका कलर दब जाए। यहाँ पे दोस्तों अब आ गई थी। पहले मैंने सोचा कि बैंगन की सब्ज़ी बनाऊँ तो बैंगन, आलू, टमाटर लेके बैठी थी। फिर लेकिन आस्था बोली कि नहीं मम्मी पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाओ, मुझे पत्ता गोभी पसंद है। तो पत्ता गोभी बनाने लगी और आधा पत्ता गोभी मैंने निकाल के रख दिया क्योंकि आस्था के पापा को गीली सब्ज़ी ही पसंद है, जिसमें रस होता है, रसीला होता है, वही सब्ज़ी पसंद है। सूखी सब्ज़ी कम खाते हैं, बहुत कम। तो लेकिन फिर भी मैंने बना दी, आस्था का मन था तो मैंने आज पत्ता गोभी काट लिया है। और मसाले हमारे सारे वही रहते हैं, जो रोज़ की सब्ज़ी में हम मसाला यूज़ करते हैं, वही मसाला मैं पत्ता गोभी की सब्ज़ी में यूज़ करूँगी। तो दोस्तों देखिए, गाँव का रूटीन यही होता है कि सुबह पूरा घर साफ़ करने के बाद खाना पीना बनाना होता है। तो चूल्हे में खाना बना रही हूँ, धूप हल्की हल्की आ रही है इस तरफ़ हल्की हल्की धूप, पर्दा लगा इसलिए नहीं आ पा रही है धूप। यहाँ पे मैंने चूल्हे में कंडे वगैरह सब लगा दिए हैं, आग सुलगा के छोड़ दिया है, थोड़े देर सुलग जाएगा, उसके बाद अच्छे से चूल्हा बरेगा। तो देखिए चूल्हे की अभी अच्छी खासी आँच लग रही है, मैंने कढ़ाई रख दी है, मसाला मैंने जो पीस के रखा था मिक्सी का, वो मैंने डाल दिया है कढ़ाई में। और पत्ता गोभी के साथ आलू ले लिया है और दो टमाटर ले लिया है, थोड़ा सा खट्टापन आ जाएगा। और आलू से मतलब आलू डाल देना चाहिए सब्ज़ी में अच्छा लगता है। तो अभी मसाला कढ़ाई पे चढ़ाई था और यहाँ पे सब्ज़ी वाला कोई आ गया है तो पहले उनसे सब्ज़ियाँ कुछ ले लेंगे, ठीक है, क्योंकि पत्ता गोभी ही सिर्फ़ सब्ज़ी बची थी और बैंगन रखा था तो मैंने सोचा कुछ हरी सब्ज़ी ले ली जाए, ताकि जो शाम को अगर बनानी होगी या फिर कल सुबह बनानी होगी तो बना लूँगी। तो इनके पास से मुझे मिला पालक और मूली।
तो मैंने कहा दोनों ही चीज़ ले लेती हूँ। दस दस रुपए के मैंने ले लिए, इन्होंने तौल के नहीं दिया, इन्होंने ऐसे ही दे दिया कि ये लो आपके दस दस रुपए के हो गए। तो यहाँ के सब्ज़ी वाले भैया ना बहुत मतलब इनका बिहेवियर बहुत सही रहता है कि अगर थोड़ा सा और भी मांग लो ना तो दे देंगे, कुछ बोलेंगे भी नहीं। और यहाँ पे आस्था इस अटारी के ऊपर चढ़ गई थी तो मैंने ही चढ़ा दिया था वैसे तो और ये जिद कर रही थी तो इसके कुछ खिलौने वगैरह रखे थे, उतारने थे आस्था को। पहले मैं नहीं चढ़ा रही थी, लेकिन जब इसने जिद किया तो मैंने इसे चढ़ा दिया था, लेकिन उतारने में दिक्कत हो रही थी। चढ़ते समय तो रस्सी पकड़ के चढ़ गई थी आराम से, उतारने में दिक्कत आ रही थी। फिर मैंने इसे उतारा है वहाँ से, इसने कंडे लकड़ियाँ वगैरह इधर रख दिए थे। तो अब कर रही हूँ अम्मा का काम। मेरा तो खाना पीना बन गया था सब कुछ, आस्था यहीं खेल रही है, आस्था आज स्कूल भी नहीं गई है। और अम्मा का आज बहुत ज़्यादा काम था, कह रही थी अभी मुझे खाना बनाना है, खोआ उठना है, फिर गुजिया बनानी है। तो मैंने कहा लाओ मैं ही खोआ और दे रही हूँ, मेरा चूल्हा खाली हो गया है। और जब तक वो रोटी सब्ज़ी बना रही थी इधर मैंने खोआ उनका और दिया है, अपने लिए बना ली है थोड़ी सी चाय, थोड़ी सी एक कप, और वो मैं पी रही हूँ। उसके बाद दोस्तों एक तरफ देखिए खोआ उठ रहा है, मतलब बीच बीच में मैं चला दे रही थी, ऐसा नहीं कि चढ़ाए कढ़ाई तो नहीं फिर चलाया, नहीं चलाओगे अगर खोए को तो वो चिपक जाता है कढ़ाई में। तो इसलिए मैं यहाँ पे पोछा लगा दे रही हूँ, फिर हाथ धोऊंगी अपना और उसके बाद फिर से खोआ ओटने लगूंगी। तो खोआ ओटने में बहुत टाइम लगता है, कम से कम दो तीन घंटे लगता है। तो दो तीन घंटे अगर मैं यहीं पे बैठी रहती तो मेरे बाकी सारे काम रुक जाते। तो मैं साथ के साथ ये काम मैंने कर दिया था, खोआ ओट दिया है। उसके बाद मैं आई हूँ यहाँ पे, और हमारे ये नर्दा का दीवार है, bathroom का दीवार है, जो कि पूरा ही एक तरफ से इसकी मिट्टी झर रही है। तो मैंने सोचा आज इसे रिपेयर कर देते हैं, सही कर देते हैं, और कल या परसों के दिन मैं इस पर कलर कर दूँगी तो थोड़ा सा अच्छा लगने लगेगा। मैंने पूरे घर को तो सजा लिया है, लेकिन मैंने अपने ही bathroom छोड़ रखा है। तो दीपावली के टाइम पे मैंने यहाँ रिपेयरिंग करी थी, लेकिन यहाँ लगातार पानी गिरता रहता है ना, यूज़ होता रहता है पानी, तो इस कारण यहाँ पे तुरंत ख़राब हो गया है। और अभी इसे मैं रिपेयर कर दे रही हूँ और एक या दो दिन बाद मैं इस पर कलर कर दूँगी। तो चूल्हा बनाते समय जो मट्टी बच गई थी ना, वही मट्टी ली है मैंने और इन दरारों में भर दे रही हूँ। और जब ये मट्टी सूख जाएगी उसके ऊपर से फिर गोबर फेरना पड़ेगा, उसके बाद पुतनी माटी फिरेगी, उसके बाद इस पर कलर होगा। तो इसीलिए कह रही थी <laughs> कल या परसों कलर करूँगी इस पर। कल के दिन तो पहले पूरे में पुतनी माटी फिरी जाएगी। जो सामने वाली दीवार है वो तो अभी मैंने गोबर से लीप दिया था। तो दोस्तों अगर ब्लॉग पसंद आ रहा है, वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा जिन लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। मैं आप सभी के लिए इससे भी अच्छे अच्छे ब्लॉग आगे लाती रहूँगी, तो प्लीज़ मेरे ब्लॉग में बने रहिए, एंड तक देखिएगा पूरा ब्लॉग, बहुत ही प्यारा ब्लॉग है। तो कच्ची नर्धा को बिल्कुल पक्का बना देना है और गांव में सभी के नर्दे कच्चे ही हैं, bathroom यानी कि, लेकिन मैं अपना नर्दा पक्का कर दूंगी एक आध दो दिन बाद।
तो मैं सोच रही थी कि जब मैं मट्टी का काम कर ही रही हूँ तो क्यों ना यहाँ पे एक छोटा सा वो बना दूँ साबुन वगैरह रखने के लिए। मैंने ऊपर तो बनाया था लेकिन वहाँ पे ना साबुन कोई रखता नहीं है जल्दी, या तो साबुन वहाँ से गिर जाता है या तो फिर रखने में अटर लगती है लोगों को, यानी कि प्रॉब्लम होती है तो ऊपर नहीं रखते और नीचे ही छोड़ देते हैं साबुन। तो मैंने सोचा यहाँ पे साबुन रखने वाला एक छोटा सा बनाते हैं, देखते हैं कैसा बनता है और कुछ दिनों तक चलता है या नहीं, साबुन रख के देखेंगे इस पर <laughs> मैंने सोचा अपना थोड़ा सा दिमाग लगाया, तो ऐसे बना भी है लोगों के घरों में, कुछ दिया वगैरह रखने के लिए उन लोगों ने सबने बना रखा है सभी ने, और डिज़ाइन करते ही रहते हैं। और जब चौमासे का समय आता है तो लोग ये सब डिज़ाइन बनाते रहते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके से पूरे bathroom में पानी भर रखा है। तो ये मैंने एक छोटा सा बना दिया है साबुन वगैरह रखने के लिए, ऐसा ना हो कि बीच में उखड़ के ये गिर जाए, ऐसा लग रहा था मुझे। लेकिन जब ये सूख जाएगा तो थोड़ा सा और इस पर हाथ फेर दूंगी तो और अच्छा लगने लगेगा। और यहाँ पे ऊपर भी मैंने बनाया हुआ था साबुन वगैरह रखने के लिए, लेकिन नहीं रखते हैं यहाँ पे, इसलिए गिर जाता था साबुन यहाँ से बार बार। तो अब मैं इसे और थोड़ा सोच रही हूँ कि बड़ा कर दूँ, मट्टी उनकी बची ही थी तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा थोड़ा ही टाइम लगेगा, वैसे भी इन सब कामों में इतना टाइम भी नहीं लगता है। तो और थोड़ा सा मैंने इसका जो मतलब चौड़ाई था ना वो बढ़ा दिया है, तो अब शायद साबुन यहाँ पे रखने में इजी हो। तो आज पूरा ही bathroom का रिपेयरिंग ही मैंने किया है। कल परसों ऐसे वीडियो आएंगे कि आपको bathroom में डेकोरेशन मतलब कि कलर वलर करके मैं दिखाऊंगी आप सभी को, और bathroom को थोड़ा सा सजा दूंगी, अच्छा कर दूंगी। अभी यहाँ पे मट्टी मट्टी जैसा हो गया है bathroom में वैसे तो। तो इसके बाद दोस्तों घर के और सारे काम मेरे ख़त्म हो जाते हैं और मैं नहाऊंगी और फिर देखते हैं क्या करते हैं। अम्मा गुजिया बनाने के लिए भी कह रही थी, तो कुछ गुजिया बनाए हमने, लेकिन मैंने पूरे की वीडियो नहीं बनाई। मैं और अम्मा दोनों गुजिया बना रहे थे। अम्मा गुजिया कुछ बना के लेके चली गई हैं और ये तीन चार पाँच गुजिया और रह गई थी, तो मैं बना दे रही हूँ। ये आस्था और आस्था के पापा खा लेंगे। तो गुजिया का ही वो जो आटा गुथा हुआ रखा था तो बच गया था वो आटा यानी मैदा, तो मैंने उसको क्या किया कि एक गोल काट गोल बेल लिया और किनारे किनारे से काट लिया है, मठरी कहते हैं जिसे शायद वही। तो मैंने वो बना लिया बचा कुछ आटे का, मैदे का आटा जो था बच गया था उससे मैंने मठरी बना ली और बहुत टेस्टी मठरी बनी थी। बस इसमें नमक नहीं था, नमक होता तो बहुत अच्छा लगता। तो अम्मा को भी जब ज़्यादा काम होता है ना तो मैं उनका काम करवा देती हूँ, ऐसा नहीं कि मैं नहीं करवाती हूँ। और देखिए खाना पीना उनका अलग इसलिए बनता है क्योंकि पापा हैं, उन उनके कारण अलग बनता है, वरना मुझे उनका खाना बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। दो आदमी हम हैं, दो आदमी अगर वो हो जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है मुझे खाना पीना बनाने में। लेकिन अभी अगर मैं पूरी बात बताने बैठूंगी तो बहुत समय लग जाएगा, तो अगली वीडियो में। तो दोस्तों मिलते हैं फिर से एक अच्छे से ब्लॉग के साथ नेक्स्ट वीडियो में।